Hello guys, good morning and welcome to special education. नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है Special Education. सो दोस्तों, जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं, आज हम बात करेंगे करंट अफेयर के बारे में और करंट अफेयर को हम ट्रिक्स के थ्रू याद करने की कोशिश करेंगे। और आज का जो हमारा टॉपिक है वो है Books and Authors. पिछले रिसेंट मंथ्स में जितनी भी Books and Authors न्यूज़ में रही है, जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकती है, वो सब हम डिटेल में डिस्कस करेंगे और हर Books and Authors को ट्रिक्स के थ्रू याद करने की कोशिश करेंगे। और मैं पूरी कोशिश करूँगा ये वीडियो ख़त्म होने के बाद आपको दोबारा कोई भी वीडियो देखने की ज़रूरत ना पड़े, एक बार वीडियो देखते ही आपको Books and Authors याद हो जाए, ठीक है। और ये हमारा पार्ट वन होगा, इसके बाद मैं पार्ट सेकंड भी लेकर आऊँगा। तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं बिना कोई टाइम वेस्ट के। स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट और करना चाहूँगा, अगर आप लोग हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना, ताकि आने वाली वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलते रहे। तो चलो दोस्तों स्टार्ट करते हैं। आज का दोस्तों हमारा फर्स्ट टॉपिक है आपके सामने स्क्रीन पर, who is the author of the book Deep Prabha. Deep Prabha नाम की बुक के ऑथर कौन है? ऑप्शन आपके सामने वीरेंद्र कुमार, राम लखन सिन्हा, श्रीमती सुमित्रा महाजन या फिर किरण देसाई। इनमें से आपको एक ऑप्शन राइट टिक करना है। I hope आप लोगों ने टिक कर लिया होगा वीडियो पोस्ट करके। तो इसका जो राइट आंसर है वो है Ram Lakhan Sinha. Option number B is your right answer. अब बात करते हैं इसको कौन सी ट्रिक से याद करना है या फिर इसको याद कैसे करना है। तो आप दोस्तों इसको इस तरीके से याद कर सकते हो। यहाँ पे बात हो रही है राम और लखन की, और बुक कौन सी हमारी दीप प्रभा। तो आप इसको इस तरीके से याद करो, दीप आप कब जलाते हो? आप दीप दिवाली पर जलाते हो। क्यों जलाते हो? क्योंकि राम और लक्ष्मण, राम और लखन दिवाली पर वापस अयोध्या लौटे थे, इसलिए हम दीप जलाते हैं। तो इस तरीके से आप कनेक्ट कर सकते हो दीप प्रभा को, दीप से, दीपक से आप राम लखन को कनेक्ट कर सकते हो। तो दीप प्रभा बुक के ऑथर कौन है? Ram Lakhan Sinha. I hope ये बुक अब आप कभी नहीं भूलोगे। तो चलिए सेकंड बुक की तरफ मूव करते हैं। अगली दोस्तों जो बुक आपके सामने है, who is the author of the book Modi again. Modi again किताब के लेखक का क्या नाम है? ऑप्शन आपके सामने है आभास मालदरिया, राम लखन सिन्हा, वरुण वर्मा या फिर अनिल देसाई। तो इसका राइट आंसर है वो है Abhas Maldhiya. Option number A is your right answer. Abhas आपका राइट आंसर है। अब बात करते हैं इस बुक को आपको ट्रिक के थ्रू कैसे याद करना है। तो आप इसको ऐसे याद करो, आभास लगाया जा रहा है कि मोदी दोबारा आएगा। बुक का नाम क्या है? मोदी अगेन, मतलब मोदी दोबारा। सो हो सकता है नेक्स्ट जो इलेक्शन हो उसमें मोदी सरकार दोबारा आने वाली हो, तो ऐसा आभास लगाया जा रहा है कि मोदी अगेन, मोदी की सरकार दोबारा आएगी। इस तरीके से आप कनेक्ट कर सकते हो। एंड एक छोटी सी आ, बात कहना चाहूँगा कि आप, मैं जितनी भी ट्रिक बता रहा हूँ प्लीज़ ऑफेंड मत होना, ये ट्रिक सिर्फ याद करने के पर्पज़ से है, ठीक है। आ, अब कमेंट बॉक्स में ये मत लिखने जाना नहीं मोदी दोबारा नहीं आएगा, और जो उनके फ़ैन है वो कहें हाँ मोदी दोबारा ही आएगा। तो प्लीज़ ये सिर्फ याद करने की ट्रिक है, ठीक है। तो कैसे याद हुआ मोदी अगेन से कि मोदी दोबारा आएगा, ऐसा आभास लगाया जा रहा है, तो आभास इनके ऑथर है। सेकंड ऑप्शन आपको दिख रहा है राम लखन सिन्हा। राम लखन सिन्हा अभी मैंने आपको बताया कौन सी बुक है, दीप प्रभा।
दीप किस लिए जलाए जाते हैं? जब राम और लखन वापस अयोध्या आए थे, ठीक है। आई होप ये चीज़ अब दोनों बुक आपको क्लियर है, बिल्कुल याद है, अब आप लोग कभी नहीं भूलोगे। तो थर्ड बुक की तरफ मूव करते हैं। अगली बुक है who is the author of the book Tiger Speak. Tiger Speak किताब के लेखक का क्या नाम है? ऑप्शंस आपके सामने है, अनिल देसाई, दीनानाथ गोपाल, मुकेश भारद्वाज या फिर हरि ओम तिवारी। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर फोर, हरि ओम तिवारी। अब बात करते हैं इसको कैसे याद करना है, क्या ट्रिक होएगी इसको याद करने की। तो आपके सामने है बुक का क्या नाम है, टाइगर स्पीक। तो ऐसे याद करो, जब भी जो टाइगर है दहाड़ता है, स्पीक करता है, बोलता है, तो जो सामने वाला पर्सन होता है वो डर जाता है, ये आपको पता है ना। तो ऐसे याद करो, जब भी टाइगर बोलता है तो लोग भगवान को याद करते हैं और हरिओम हरिओम बोलने लग जाते हैं। तो क्या हुआ, टाइगर स्पीक, जब भी टाइगर बोलेगा, जब भी टाइगर दहाड़ेगा तो लोग भगवान को याद करेंगे, हरिओम हरिओम बोलेंगे। तो इस तरीके से याद कर सकते हो। टाइगर स्पीक मतलब किसने लिखी, हरिओम तिवारी ने। आई होप ये बुक भी अब आप लोग कभी नहीं भूलोगे। तो चलिए मूव करते हैं अगली बुक, बुक की तरफ। अगली दोस्तों जो बुक है वो है who is the author of the book save youth save nation. Save youth save nation book के ऑथर कौन है? ऑप्शंस आपके सामने राजा राम, राजा आर राम, विजय कुमार, विशेष नारंग या फिर सीमा हिंगोनिया। तो ऑप्शंस आपके सामने है, वीडियो पॉज करके अपना राइट आंसर लगा लो, मैं आपको राइट आंसर बता रहा हूँ। तो इसको आप इस तरीके से याद करो, यूथ और नेशन को सेव करना है तो सीमा पर गोली मार दो, इस तरीके से याद कर सकते हो। तो आपकी राइट आंसर क्या बनेगा, सीमा हिंगोनिया। तो यहाँ पे है सेव यूथ सेव नेशन। अगर आप देश को सेव करना चाहते हो, देश के यूथ का सेव करना चाहते हो, तो जो सीमा है, जो बॉर्डर है, उस पर ही जो अपने दुश्मन है उनको गोली मार दो। इस तरीके से आप कनेक्ट कर सकते हो। सो यूथ को और नेशन को सेव करना है तो सीमा पर ही गोली मार दो, तो सीमा से आप लोग कनेक्ट कर सकते हो। थोड़ा सा टफ होएगा लेकिन एक बार पढ़ोगे तो आपको नहीं भूलोगे। अब मुझे नहीं लगता आप लोग ये वाली बुक भूलोगे। सेव बुक और सेव सॉरी सेव यूथ और सेव नेशन किसने लिखी, सीमा ने लिखी, सीमा हिंगोनिया ने लिखी, ठीक है। आई होप ये बुक भी अब आपको याद होगी। तो चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट बुक की तरफ। अगली दोस्तों जो बुक आपके सामने वो है who is the author of the book a song of India. A song of India किताब के लेखक कौन है? ऑप्शन आपके सामने है रस्किन बॉन्ड, विशेष नारंग, आर रघुराम और मारिया शारापोवा। तो आपको राइट आंसर टिक करना है। इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो है रस्किन बॉन्ड, ठीक है। ए सॉन्ग ऑफ इंडिया के लेखक कौन है, रस्किन बॉन्ड। एक्चुअली इसकी मेरे को ट्रिक नहीं कुछ बनी थी, फिर भी मैंने एक ट्रिक बनाई है आपके लिए। ऐसे याद करो, जो इंडिया है, इंडिया का बॉन्ड, इंडिया का बॉन्ड कौन है, Ruskin Bond. A song of India, India का बॉन्ड, इस तरीके से आप लोग कनेक्ट कर सकते हो। थोड़ा सा ये वाला टफ होगा लेकिन याद हो जाएगा एक बार पढ़ने से, ठीक है। तो ये बुक भी आई थिंक आपको याद होगी। तो चलिए नेक्स्ट बुक की तरफ मूव करते हैं। अगली दोस्तों जो बुक है वो है who is the author of the book मेरा युद्ध कैंसर विरुद्ध।
ऑप्शन आपके सामने है Michael Bond, Ruskin Bond, Hariom Tiwari या फिर जसवंत राठी। सबसे पहले देख लेते हैं रस्किन बॉन्ड। ये ऑप्शन मैंने इसलिए किया है क्योंकि मैं आपको रिवाइज करवाना चाहता था, है ना। ए सॉन्ग ऑफ इंडिया जो मैंने इंडियन इंडियन बॉन्ड के थ्रू याद करवाया था, तो ए सॉन्ग ऑफ इंडिया कौन है? रस्किन बॉन्ड ने लिखी, ठीक है। अगला ऑप्शन आपके सामने हरिओम तिवारी। हरिओम तिवारी अभी क्या याद किया हमने? हरिओम हरिओम पर्सन कब बोलता है? जब सामने शेर आ जाए और शेर से डर के जब भी शेर स्पीक करता है, शेर दहाड़ता है, शेर बोलता है, तो सामने वाला पर्सन हरिओम हरिओम बोलने लग जाता है। तो ये दो बुक आई थिंक आपको रिवाइज होगी, रस्किन बॉन्ड और हरिओम तिवारी। अब बात करते हैं मेरा युद्ध कैंसर विरुद्ध, इस बुक के लेखक कौन, लेखक कौन है? तो इसका जो लेखक है वो है Jaswant Rathi. Option number D is your right answer. अब बात करते हैं इस बुक को कैसे याद करना है। तो आप इस बुक को इस तरीके से याद कर सकते हो कि कैंसर के विरुद्ध जीत गया तो जश्न बनाऊंगा रात को, इस तरीके से याद करो। जश्न राठी, जसवंत राठी मतलब जसवंत से आप लिखो जश्न, राठी से मतलब रात को। अब यहाँ पे लिखा मेरा युद्ध कैंसर विरुद्ध, अगर मैं कैंसर के विरुद्ध जो मेरा युद्ध चल रहा है जीत गया तो मैं जश्न बनाऊंगा रात को, इस तरीके से याद करो, ठीक है। आई होप क्लियर होगा कि अगर मैं युद्ध जीत गया कैंसर के विरुद्ध तो मैं जश्न बनाऊंगा। जश्न से आपको जसवंत याद करना है, ठीक है। इस तरीके से आप लोग कनेक्ट कर पाओगे। जो मैं ट्रिक्स बता रहा हूँ आप लोग को रट्टा नहीं मारना, बस एक बार माइंड में वीडियो देख लो, माइंड में रखो। आपके सामने एग्जाम में क्वेश्चंस आएंगे, ऑप्शंस देखोगे तो आपके सामने ऑटोमेटिक माइंड में क्लिक करेगा कि हाँ ये ऑप्शन है, ठीक है। तो मेरा युद्ध कैंसर विरुद्ध Jaswant Rathi, Ruskin Bond a song of India, Hariom Tiwari tiger speak. I hope repeat हो रहा है, याद हो रहा है आप लोग को। दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक जरूर करके जाना एंड चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना। और इसी का सेकंड पार्ट चाहिए तो आप लोग वीडियो के कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो। अगला दोस्तों जो क्वेश्चन हमारे पास है, who is the author of the book future of higher education nine mega trends. Future of higher education nine mega trends के लेखक कौन है? ऑप्शन आपके सामने है we Pattabhiram, Ram Lakhan Sinha, Ruskin Bond या फिर जसवंत राठी। सबसे पहले जो पुरानी बुक्स है हम उनको रिवाइज कर लेते हैं। सबसे पहले जो आपके सामने Ruskin Bond a song of India revise हो गया, ठीक है। जसवंत राठी जश्न के थ्रू याद किया था, है ना। अगर कैंसर के विरुद्ध युद्ध जीत गए तो जश्न मनाएंगे रात को, मतलब बुक कौन सी थी? मेरा युद्ध कैंसर विरुद्ध जसवंत राठी के थ्रू याद किया। रस्किन बॉन्ड हो गया, जसवंत राठी हो गया। राम लखन सिन्हा, राम और लक्ष्मण कब आए थे अयोध्या? क्योंकि हमने दीप जलाए थे, तो दीप करके कोई बुक थी ना, दीप प्रभा, तो दीप प्रभा किसने लिखी? ये राम लखन सिन्हा ने लिखी। तो इसका जो राइट आंसर होगा एक ही ऑप्शन आ गया, वी पट्टाभिराम. तो future of higher education nine mega trends के लेखक कौन है, राइटर कौन है? वी पट्टाभिराम. अब बात करते हैं इस बुक को कैसे याद करना है। तो इसको ऐसे करो कि जो हायर एजुकेशन का फ्यूचर है इंडिया में वो राम भरोसे है, इस तरीके से याद कर सकते हो। फ्यूचर बहुत अच्छा है, मैं सिर्फ आपको ट्रिक के थ्रू याद करवाने की कोशिश कर रहा हूँ, ऑफेंड मत करना प्लीज़।
हायर एजुकेशन का जो फ्यूचर है वो राम भरोसे है। इस तरीके से आप लोग याद कर सकते हो। I hope ये बुक भी अब आप लोग को क्लियर होगी। तो चलिए बुक मूव करते हैं हमारी नेक्स्ट बुक की तरफ। अगली दोस्तों जो बुक है वो है who is the author of the book Karm Yodha Granth. ये तो सिंपल सी बुक है, आई थिंक सबको आता होगा। कर्म योद्धा ग्रंथ जो किताब है इसके लेखक कौन है? ऑप्शन आपके सामने अटल बिहारी वाजपेयी, नरेंद्र मोदी, आभास मालवीय या फिर विशेष नारंग। तो यहाँ पे एक तो आपको ऑप्शन दिख रहा है आभास। आभास से अभी कौन सी बुक हमने पढ़ी थी? आभास लगाया जा रहा है कि मोदी सरकार दोबारा आएगी, तो बुक का नाम क्या था? मोदी अगेन। तो ये भी आपका रिपीट हो गया, आई होप आपको याद होगा, नहीं भूले होगे आप। और इसका जो राइट आंसर है वो है नरेंद्र मोदी। ये सबको पता है, इसको याद करने की ट्रिक नहीं है, फिर भी इसको याद करने की ट्रिक चाहिए तो मैं बता देता हूँ। सो कर्म योद्धा ग्रंथ को आप इस तरीके से याद करो कि जो मोदी जी है वो देश के लिए सिर्फ अपना कर्म कर रहे हैं, तो कर्म योद्धा है, वो सिर्फ देश के लिए अपना कर्म कर रहे हैं। उनके अपोजिशन वाले उनको ब्लेम कर रहे हैं, कुछ ना कुछ करी जा रहे हैं, लेकिन वो सिर्फ अपने कर्म में ध्यान दे रहे हैं। इस तरीके से याद करो, वो एक कर्म योद्धा है। तो कर्म योद्धा ग्रंथ किसने लिखी? मोदी जी ने लिखी। इस तरीके से आप कनेक्ट कर सकते हो। और आभास ने कौन सी बुक लिखी? वो लिखी मोदी अगेन, मतलब उन्होंने आभास लगाया कि मोदी जी की सरकार दोबारा आएगी। सो आई होप ये बुक भी क्लियर होगी। अगली बुक की तरफ मूव करते हैं। अगली बुक आपके सामने है who is the author of the book the the thin mind map. ये भी बहुत ज़्यादा रिपीटेड बुक्स है और मोस्ट ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं कह रहा हूँ जितनी भी बुक्स मैंने आप लोगों को पढ़ाई है ना, मोस्ट मोस्ट Most Important है, क्योंकि एग्जाम्स के आने के इनके बहुत ज़्यादा चांसेस है। तो the thin mind map book के लेखक कौन है? ऑप्शन आपके सामने विशेष नारंग, धर्मेंद्र राय, नरेंद्र मोदी या फिर जसवंत राठी। एक आपके लिए होमवर्क है, ये जो नाम रिपीट हो रहा है बार बार विशेष नारंग बताना ये कौन है, इन्होंने कौन सी बुक लिखी, ठीक है। ये आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है धर्मेंद्र राय, नरेंद्र मोदी। अभी आपको पता, अभी मैंने बताया जो कर्मयोद्धा ग्रंथ इन्होंने लिखी तो नरेंद्र मोदी ने, और जसवंत राठी ने जश्न के थ्रू हमने याद कराया था कि जो कैंसर के विरुद्ध अगर युद्ध जीत जाते हैं तो जश्न मनाएंगे। तो जसवंत राठी ने कौन सी लिखी? मेरा युद्ध कैंसर विरुद्ध। और नरेंद्र मोदी ने कौन सी लिखी? कर्म योद्धा ग्रंथ, ठीक है। इस तरीके से याद आप कर सकते हो, ठीक है। अब देख लेते हैं थिन माइंड मैप किसने लिखी? ये लिखी धर्मेंद्र राय ने। तो इसको आप दो तरीके से याद कर सकते हो, वैसे सिंपल सा ट्रिक की जरूरत नहीं है, फिर भी दो ट्रिक बताता हूँ। या तो इसको याद करो कि धर्मेंद्र थिन लोगों को उठाकर पटक देते हैं, ठीक है। धर्मेंद्र से क्या याद करो, यहाँ से उठाओ धर्मेंद्र, यहाँ से उठाओ थिन, थिन मतलब पतले, तो धर्मेंद्र आपको पता है कौन है, सो वो थिन लोगों को उठाकर पटक देते हैं। या तो इस तरीके से याद करो, या याद करो धर्मेंद्र हमारे माइंड मैप में रहते हैं, यहाँ से उठाओ माइंड मैप, धर्मेंद्र हमारे माइंड मैप में छपे हुए हैं, हमारे माइंड के मैप में छपे हुए हैं। इस तरीके से कनेक्ट कर सकते हो। सिंपल सी वो क्या याद हो जाएगा आपको। सो अगली बुक दोस्तों आपके सामने who is the author of the book the ECOG.
इसके लेखक कौन है? तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन आपके सामने Harish, J K Rowling, P S Sharma और विशेष नारंग। तो इसका राइट आंसर है जे के रोलिंग। इसको Most Important मार्क कर लेना, ठीक है, क्योंकि जे के रोलिंग ने हैरी पॉटर जो थी ना मूवी, इनकी लिखी हुई बुक पर ये मूवी बनी है हैरी पॉटर, और इनकी जितनी भी बुक्स होती है सबको कोई ना कोई प्राइज़ मिलता रहता है, कोई ना कोई अवार्ड्स मिलते रहते हैं। तो Most Important मार्क कर लेना इस क्वेश्चन को। द इको किसने लिखी? जे के रोलिंग ने लिखी थी। सो ये था आज का सेशन। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना एंड सेकंड पार्ट चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना।